Welcome to the Eminent Institute. मैं हूं आलोक द्विवेदी। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था वन डे कॉम्पिटिटिव EXAM के हिसाब से जनरल Physics का सिलेबस। आज से हम पहली क्लास शुरू करते हैं। तो हमारा पहला चैप्टर क्या है? मापन। किसी भी भौतिक राशि को प्रदर्शित करने के लिए मापन की बहुत आवश्यकता होती है। बिना हम उसके मापन किए उसको प्रदर्शित नहीं कर सकते, ठीक है। तो किसी भौतिक राशि को प्रदर्शित यानी मापन करने के लिए हमें तीन चीजों की आवश्यकता होती है। पहली क्वांटिटी, यानी कि उस राशि की मात्रा कितनी है। दूसरी यूनिट यानी मात्रक। मात्रक क्या होता है? किसी राशि के मापन के निर्देशक मानक को मात्रक कहते हैं। अर्थात एक यूनिट या एक सिस्टम होता है जो वाइडली एक्सेप्टेड होता है, जो सभी परिस्थितियों में और सभी जगह समान एक जैसा हो, उसे मात्रक कहा जाता है। और तीसरी राशि क्या है? डायरेक्शन यानी दिशा। कुछ भौतिक राशियों को प्रदर्शित करने के लिए दिशा की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इन तीन चीजों में जो सबसे आवश्यक क्वांटिटी है, आवश्यक है, वो क्या है? क्वांटिटी। ये कंपलसरी एलिमेंट है किसी भी मापन के लिए। आप जरूरी नहीं कि सभी मापन में दिशा की जरूरत हो, लेकिन कुछ जगहों पर होती है। लेकिन कुछ ऐसे वस्तुएं भी हैं जिनमें मात्रक की भी आवश्यकता नहीं होती, जैसे रेडियन, स्टेरेडियन, प्रकाश का अपवर्तनांक। इन सारी चीजों में मात्रक की भी आवश्यकता नहीं होती, किंतु क्वांटिटी की आवश्यकता होती है। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या हुआ? क्वांटिटी। तो देखो, अब जैसा कि हमने अभी बोला कि कुछ वस्तुओं में डायरेक्शन की आवश्यकता होती है और कुछ में डायरेक्शन की आवश्यकता नहीं होती, तो जहां पर दिशा आवश्यक हो मापन के लिए, वो कौन सी राशियां होती हैं? Vector Quantities यानी सदिश राशियां। और जिनको व्यक्त करने के लिए डायरेक्शन की आवश्यकता नहीं होती, वो क्या होती हैं? अदिश राशियां। तो इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं अदिश राशियों के बारे में कि कौन-कौन सी राशियां अदिश होती हैं, मतलब किन-किन को मापने के लिए दिशा की आवश्यकता नहीं होती, उनका डायरेक्शन मैटर नहीं करता। इसके लिए हमने एक छोटा सा फार्मूला बनाया है, ये शॉर्ट ट्रिक है।
ठीक है, तो इसको नोट कर लेना। उसका दाल चावल एस एम एस सी से आता है, सॉरी एस की जगह पर क्या होगा, यहाँ पे एम होगा। उसका दाल चावल एम एस सी से आता है। तो यहाँ पर जो उ है, उ किसको प्रदर्शित करता है? ऊर्जा और उष्मा को। अर्थात ऊर्जा और उष्मा क्या है? अदिश राशियां हैं। स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? समय को। समय कैसा है? अदिश राशि है। का, का किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? कार्य को। कार्य भी एक अदिश राशि है। दा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? दाब को। ल किसको दिखा रहा है? लंबाई और दूरी, दोनों चीजें। ल से आप लंबाई और लंबाई से ही दूरी भी होती है, तो आप इन दोनों को एक साथ समझ लेना। ये दोनों क्या हैं? अदिश राशियां हैं। चा, चा का मतलब चाल से है यहाँ पे। स्पीड, स्पीड भी एक अदिश राशि है। जो एम है, एस एस सी को सुधार के आप एम एस सी कर लेना। जो एम है वो क्या है? मास, यानी द्रव्यमान। किसी भी पदार्थ का द्रव्यमान क्या हुआ? एक अदिश राशि हुई। एस क्या है? शक्ति यानी पावर। सी क्या है? करंट, विद्युत। आ क्या है? आयतन और आवेश। ता क्या है? तापमान। तो ये ऊपर जो राशियां लिखी गई हैं ये सारी की सारी कैसी राशियां हैं? अदिश राशियां। इन राशियों को व्यक्त करने के लिए हमें सिर्फ मात्रा और यूनिट, मात्रक की जरूरत होती है। इनको व्यक्त करने के लिए हमें दिशा की आवश्यकता नहीं होती। दिशा आपने कुछ मात्रक पे देखा होगा, एरो का मार्क बना रहता है, एक तीर का निशान बना रहता है। तो जिन राशियों पर तीर का निशान बना रहता है वो कौन सी हुई? सदिश राशियां। और जिन पर नहीं बना रहता वो कौन सी हुई? अदिश राशियां। तो ये थी कुछ अदिश राशियां। ठीक है, अब चलिए चलते हैं सदिश राशियों पे। सदिश राशियां कौन सी राशियां हुई? वे राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए दिशा, मतलब उनकी मात्रा और मात्रक के साथ साथ ये भी बताना पड़े कि दिशा कौन सी है। ये Physics की भाषा में ये दिशा है, आपकी नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट वाली नहीं है। ठीक है, तो ये सब क्या हुई? सदिश राशियां। इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है। आज बलवान बिरजू की बेगम तंबू संग खेत में भागी। अपना तंबू लेकर के, कोई बलवान है बिरजू, उसकी बेगम अपना तंबू लेकर के खेत में भाग गई। ठीक है, तो यहां पर जो आ है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आवेश को, जो आवेश होता है, इंपल्स होता है, इसका एक डायरेक्शन होता है कि किस दिशा में ये लग रहा है, ठीक है। जो बल होता है, बल की भी एक दिशा होती है। बल से हुआ बलवान। जैसे आप दीवार को गिराने के लिए क्या लगाते हो, बल लगाते हो, तो उसको धक्का दे रहे हो एक दिशा में, तो बल की भी एक दिशा होती है। विस्थापन, कोई वस्तु अपनी मूल स्थिति से कितनी दूर गई है सीधी रेखा में, टेढ़ी मेढ़ी नहीं, सीधी रेखा में वो कितनी दूर है, उसको क्या बोला जाता है, विस्थापन। तो विस्थापन भी क्या होता है, सदिश होता है। और वेग, वेग क्या है, एक सदिश राशि है। यह से क्या रहा है, त्वरण। त्वरण का मतलब इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एक्सीलरेशन। जैसे आप अपनी गाड़ी का एक्सीलरेटर दबाते हो तो तेज भागती है, इसको क्या कहा जाता है, त्वरण। त्वरित कर रहे हो आप उसको, तो त्वरण क्या है, एक सदिश राशि है। स, स से क्या रहा है, संवेग, मोमेंटम, ये भी एक अदिश राशि है। अब देखो अगला क्या है, खेत। खेत आप सभी जानते हो, तो खेत क्या होता है, खेत का एक क्षेत्रफल होता है, ठीक है। तो क्षेत्रफल एक सदिश राशि है। हालाँकि कुछ लोगों को लग रहा होगा कि क्षेत्रफल अदिश राशि है, जबकि क्षेत्रफल एक सदिश राशि है। ये अपने आप में एक क्षेत्रफल क्या है, एक सदिश राशि है। आप इसको गूगल पर भी कर सकते हो, कहीं पे भी, ठीक है। वेक्टर एरिया का घर्षण में भी प्रयोग किया जाता है, वेक्टर एरिया उसको बोला जाता है। एनसीईआरटी के बुक्स में भी कई जगह पर जिन्होंने पढ़ा होगा वेक्टर एरिया का प्रयोग किया जाता है। मतलब क्या है, क्षेत्रफल एक सदिश राशि है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये भी एक सदिश राशि है। क्षेत्र जहाँ पे आया तो खेत से आप क्षेत्र का मतलब लगा लो। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी क्या है, एक सदिश राशि है। भागी में जो भा है वो क्या है, भार है। किसी भी वस्तु का जो वेट होता है वो क्या होता है, सदिश राशि होती है। इसके बारे में हम जब डिटेल में बात करेंगे तो मैं आपको और अच्छे से क्लियर समझाऊँगा, ठीक है। अब देखो कुछ चीजें ऐसी होती हैं, कई जगह पे आपने देखा होगा मात्राएँ कि आई जे के उनके ऊपर एक कैप जैसा लगा रहता है, ठीक है। तो वो उसको क्या बोलते हैं, यूनिट वेक्टर, एकांक सदिश। और एकांक सदिश वो सदिश होता है जिसका परिमाण एक होता है। इस चार्ट में कुछ राशियाँ दी गई हैं जो स्केलर और वेक्टर को डिनोट कर रही हैं। जैसे देखो चाल क्या है, सदिश है, जबकि वेग, सॉरी चाल क्या है, अदिश है, जबकि वेग क्या है, सदिश है। और इन दोनों का मात्रक मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। द्रव्यमान एक अदिश राशि है, जबकि भार क्या है, सदिश राशि है। दूरी क्या है, अदिश है, जबकि विस्थापन क्या है, सदिश है।
धारा यानी करंट क्या है? अदिश राशि है। और उसका घनत्व क्या होता है? किसी क्षेत्रफल पर लगने वाला करंट क्या हो जाएगा? ये सदिश हो जाएगा। चुंबकीय फ्लक्स ये क्या होता है? अदिश होता है। और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? सदिश होती है। ऐसे ही विद्युत फ्लक्स क्या हो गया? अदिश। और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी? सदिश राशि हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब अगर सदिश राशि और अदिश राशि, तो कुछ चीजें तो सीधे सीधे पता चल जाती हैं कि कौन सी सदिश है कौन सी अदिश है, पर जब हम प्रतियोगी परीक्षा में बैठते हैं तो वहां पे हमें कई व्युत्पन्न राशियां दी गई होती हैं। व्युत्पन्न राशियों के बारे में हम बात करेंगे तो हमें हर चीज, अगली क्लास में हम बात करेंगे तो हमें हर एक चीज याद करने की जरूरत नहीं होती। मैंने आपको पहली क्लास में ही बोला था, आप अगर समझने पे फोकस करेंगे तो आपको चीजें बहुत आसान लगेंगी और आसानी से ये सब होती जाएंगी। तो अब देखो, मूल रूप से आप देखो कि कौन-कौन सी सदिश हैं और कौन सी अदिश हैं। अब यदि हम किन्हीं दो सदिश राशियों का आपस में गुणा करेंगे, जैसे वेक्टर इंटू वेक्टर लिखा है, तो इंटू का मतलब क्या है? गुणा। यदि हम, और वेक्टर क्या होता है? सदिश। यदि हम किसी सदिश राशि का सदिश राशि से गुणा करेंगे या वेक्टर डिवाइडेड बाई वेक्टर, सदिश का सदिश के साथ विभाग करेंगे, भाजन करेंगे, तो हमें कौन सी राशि प्राप्त होगी? अदिश राशि प्राप्त होगी। ठीक है, मतलब यदि हम किन्हीं दो सदिश राशियों का आपस में गुणा या भाग करते हैं तो हमें कौन सी राशि प्राप्त होगी? अदिश राशि। इसी प्रकार यदि हम किन्हीं दो अदिश राशियों का आपस में गुणा या भाग करेंगे तो भी हमें कैसी राशि प्राप्त होगी? अदिश राशि। देखो दूसरे नंबर पर क्या लिखा है? स्केलर इंटू स्केलर। स्केलर का मतलब क्या होता है? अदिश राशि, या स्केलर डिवाइडेड बाय स्केलर, तो हमें क्या प्राप्त हो रहा है? एक स्केलर क्वांटिटी यानी अदिश राशि। तो अब देखो, अब आप यहां पे समझने का कोशिश करो, यदि दोनों एक ही प्रकार की राशियां हैं, यदि दोनों सदिश और सदिश हैं या अदिश और सदिश हैं, अदिश और अदिश हैं या सदिश या सदिश हैं, तो इन दोनों का आपस में गुणा करने या भाग देने पर जो हमें प्राप्त होगी वो कैसी राशि होगी? अदिश राशि। ठीक है, अब आते हैं हम तीसरे पॉइंट पर। तीसरे पॉइंट में क्या लिखा है? वेक्टर इंटू स्केलर और वेक्टर डिवाइडेड बाय स्केलर। इसमें एक तीसरा भी आप कर सकते हो, स्केलर डिवाइडेड बाय वेक्टर। तो हमें कौन सी राशि प्राप्त होगी हमेशा? वेक्टर।
यानी यदि हम अदिश का सदिश से गुणा करें या सदिश का अदिश से गुणा करें तो हमें क्या प्राप्त होगा? सदिश राशि। यदि हम सदिश को अदिश से विभाजित करें या अदिश को सदिश के से विभाजित करें तो भी हमें कैसी राशि प्राप्त होगी? सदिश राशि प्राप्त होगी। नीचे कुछ दो उदाहरण लिखे हुए हैं, जैसे कार्य, यहाँ पर यस क्या है? स्केलर यानी, और v क्या है? वेक्टर यानी सदिश। जैसे आप देखो कार्य, कार्य क्या होता है? बल गुणे विस्थापन। जब हम किसी वस्तु पर लगाए गए बल और उस बल के लगाए जाने के कारण जो विस्थापन होता है उसे हम क्या कार्य कहते हैं। ठीक है, जैसे आपने दीवार गिराने के लिए अपना बल तो लगाया लेकिन दीवार नहीं गिरी, वो अपनी ही जगह पर है, तो कार्य हमने क्या किया? शून्य कार्य किया। तो देखो बल कैसा हुआ? एक वेक्टर सदिश राशि है, और विस्थापन क्या है? विस्थापन भी एक सदिश राशि है, और इन दोनों का जब हमने गुणा किया तो हमें क्या मिला? कार्य मिला। कार्य कैसी राशि है? अदिश राशि। ठीक है, अब आते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे। दूसरा एग्जाम्पल क्या है? शक्ति। तो शक्ति क्या होती है? जब हम कार्य में समय का भाग करते हैं, मतलब किसी कार्य को करने में कितना समय लगा, उससे क्या डिफाइन होता है? कितनी शक्ति लगी। तो कार्य क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी यानी अदिश राशि, और समय क्या है? समय भी स्केलर क्वांटिटी है, ये भी अदिश राशि है, और इन दोनों का जब हमने गुणा किया तो हमें क्या मिला? एक अदिश राशि, शक्ति मिली, शक्ति जो कि एक अदिश राशि है। इसी तरीके से क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स। जैसा कि मैंने अभी पिछले पेजेस में बताया था, पिछली स्लाइड्स में मैंने आपको दिखाया था कि चुंबकीय फ्लक्स क्या है, एक अदिश राशि है। सॉरी, चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, इसमें एग्जाम्पल नहीं दिया गया है। चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में हम क्षेत्रफल का जब गुणा करते हैं तो हमें क्या मिलता है? चुंबकीय फ्लक्स मिलता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या है? एक सदिश राशि है, और क्षेत्रफल क्या है? ये भी एक सदिश राशि है। तो इन दोनों का गुणा करने से हमें क्या मिल रहा है? एक अदिश राशि। तो I hope कि आप लोगों को सदिश और अदिश सदिश और अदिश कंफर्म हो गया होगा। इनके बारे में हम फिर और आगे देखेंगे, और इससे ज़्यादा एग्जाम में आता भी नहीं है किसी भी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। ठीक है, अब देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, मापन। मापन में मापन पढ़ा, क्वांटिटी पढ़ा, और उसमें क्या पढ़ा हमने? यूनिट्स पढ़ा और डायरेक्शन पढ़ा, सदिश और अदिश पढ़ा। अब आते हैं मापन की पद्धतियों के बारे में। देखो मूल रूप से मापन की दो पद्धतियां हैं। पहली है FPS, इसको क्या बोला जाता है? ब्रिटिश सिस्टम। यानी ये ब्रिटेन देश के जो निवासी थे, ब्रिटिश थे, उन्होंने एक माप करने की पद्धति बनाई थी, उसको क्या कहा जाता है? ब्रिटिश सिस्टम या ब्रिटिश पद्धति। और उसमें FPS होता है या उसको स्टैंडर्ड लैंग्वेज में FPS सिस्टम भी कहा जाता है। तो जो यहाँ पे एफ और पी और एस हैं, ये किसी शब्द के इनका एब्रीविएशन है। एफ क्या होता है? फुट। एफ क्या है? फुट है। फुट से हम क्या नाम मापते हैं? दूरी। पी क्या है? पाउंड है। पाउंड किस, पाउंड से हम क्या मापते हैं? वजन। और एस क्या है? सेकंड। समय के लिए यहाँ पर सेकंड का प्रयोग किया जाता है। मतलब ब्रिटिश सिस्टम में दूरी मापने के लिए फुट का प्रयोग किया जाता है, वजन मापने के लिए पाउंड का प्रयोग किया जाता है और समय के लिए सेकंड का प्रयोग किया जाता है। तो ये कौन सी पद्धति हुई? FPS पद्धति हुई। अब इसके अलावा एक और पद्धति थी CGS। CGS किन की बनाई हुई पद्धति थी? ये फ्रेंच, फ्रांस के निवासियों ने अपनी एक अलग मापन की पद्धति बनाई थी, जिसको क्या कहा जाता है? CGS पद्धति। इसमें सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? सेंटीमीटर को, जी रिप्रेजेंट कर रहा है ग्राम को और एस रिप्रेजेंट कर रहा है सेकंड को। तो यहाँ पर दूरी मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सेंटीमीटर का। ग्राम मापने के लिए, सॉरी, वजन मापने के लिए ग्राम और समय मापने के लिए सेकंड का। इसका मतलब यह नहीं है कि वो लोग कितना भी वजन हो उसको ग्राम में ही लिखेंगे, ऐसा ऐसा मतलब नहीं है। या ब्रिटेन वाले कितना भी समय हो जाए उसको सेकंड में ही लिखेंगे, ये मतलब नहीं। ये उन्होंने एक छोटी, सबसे छोटी इकाई इसको माना है, बेसिक यूनिट जो इन्होंने माना है। तो बेसिक यूनिट ब्रिटेन वालों ने दूरी के लिए फुट को माना है, फ्रेंच वालों ने सेंटीमीटर को माना है, ब्रिटेन वालों ने द्रव वजन के लिए पाउंड को माना बेसिक यूनिट, और फ्रेंच वालों ने किसको माना? ग्राम को। और समय के लिए दोनों ने सेकंड को सबसे बेसिक यूनिट माना। ठीक है, ये यूनिट्स अपने आप में पूर्ण नहीं है, इनके आगे और भी कुछ सुधार हुआ। CGS में और सुधार किया गया, कुछ समय बाद उसको मॉडिफाई किया गया और उस पद्धति को क्या नाम दिया गया? MKS। मतलब देखो ये जो थर्ड और फोर लिखा है तो ये मूल रूप से जो MKS है वो CGS का एडवांस वर्जन है। जब CGS को इंप्रूव किया गया तो एक नई पद्धति का विकास हुआ, MKS पद्धति। ठीक है, तो यहाँ पर दूरी के लिए सेंटीमीटर की जगह मीटर का प्रयोग किया जाने लगा, वजन मापने के लिए ग्राम की जगह किलोग्राम का प्रयोग किया जाने लगा और सेकंड के लिए, सॉरी, समय के लिए सेकंड का ही प्रयोग किया जाता रहा। तो अब चूंकि यहाँ पे ये कौन सी हुई? मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? MKS system.
लेकिन क्या था कि जैसा हमने कहा कि FPS किसकी थी? ब्रिटिश पद्धति थी, मतलब इसको ब्रिटेन में वाइडली यूज किया जाता था, बाकी दूसरी जगहों पर इसको उतना यूज नहीं किया जाता था। जो CGS या MKS पद्धति बनी, ये कहाँ की पद्धति थी? फ्रेंच की। तो इसको फ्रांस में प्रयोग किया जाता था, बाकी अन्य जगहों पर इसको प्रयोग में नहीं लाया जाता था। हर जगह की एक छोटी-छोटी पद्धतियां थी, सबका अपना अपना था। तो जब हर जगह मापन की अलग-अलग पद्धतियां प्रचलित रहेंगी तो पूरे विश्व में क्या होगा, एक असमानता आ जाएगी। तो सारे विश्व को, पूरे वर्ल्ड को यूनिफाइड सिस्टम में लाने के लिए, एक पद्धति में लाने के लिए, जो उस समय के प्रोमिनेंट कंट्रीज थी, विकसित देश थे, उन्होंने 1960 में जेनेवा एक स्थान है, वहां पर एक कॉन्फ्रेंस की, बैठक की, जहां पर सारे विश्व के जो साइंटिस्ट थे, जो जानकार पढ़े लिखे लोग थे, वो उन्होंने बैठक में हिस्सा लिया और उन्होंने कहा कि पूरे विश्व के लिए हम एक ऐसी मापन पद्धति बनाते हैं जिसे सब लोग एक्सेप्ट कर लें और जो सब जगह प्रचलन में आ जाए। तो इससे क्या होगा कि इससे पूरे विश्व में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है, हर जगह एक यूनिफाइड मेथड होगा। तो इन्होंने एक नई पद्धति बनाई जिसको SI System कहा जाता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है? सिस्टम इंटरनेशनल, यानी अंतरराष्ट्रीय मापन की पद्धति। एसआई सिस्टम इंटरनेशनल, अंतरराष्ट्रीय मापन पद्धति। 1960 में जिनेवा में प्रोमिनेंट कंट्रीज ने एक बैठक की, कॉन्फ्रेंस की, और उन सबने इस मेथड को वाइडली एक्सेप्ट किया, ठीक है। और ये जो प्रभाव में आई, ये पद्धति प्रभाव में कब से लाई गई पूरे वर्ल्ड लेवल पे? 1967 से। तो ये एक ऐसी पद्धति है जिसे पूरे विश्व में प्रयोग किया जा रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली क्लास में हम आगे का पढ़ेंगे कि व्युत्पन्न राशियां क्या होती हैं, मूल राशियां क्या होती हैं, SI System के बारे में, क्योंकि चूंकि अब वर्ल्ड में SI System ही चल रहा है, सिस्टम है इंटरनेशनल चल रहा है, तो हमारी Physics जो है वो इंटरनेशनलाइज हो गई है, सब जगह एक ही मापन पद्धति। तो हम अब एसआई यूनिट के बारे में और भी ज़्यादा चीज़ें आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। तो मेरी अगली क्लास का आप लोग इंतजार करो और तब तक पढ़ते रहो। Okay, thank you classes.